नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, Vidyapeeth Rajasthan के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। काफी लंबे समय से आपके सवाल आ रहे हैं क्योंकि अब Lab Assistant की वैकेंसी आपके सामने होगी। मेरे प्यारे साथियों, जून और जुलाई के महीने में आवेदन कर रहे होंगे आप सब लोग। निश्चित है कि सरकार की ओर से अभ्यर्थना ले ली गई है और कई डिपार्टमेंटों से बाकी है, तो जैसे ही आचार संहिता हटेगी चार जून के बाद, तो तुरंत प्रभाव से आपकी विज्ञप्ति देखने को मिलेगी। उसके अलावा CET की वैकेंसी भी आपके सामने होगी। अब आप सब लोग एक ही सवाल पूछ रहे हैं, जैसे Lab Assistant का एक वीडियो बनाया मैंने कि Lab Assistant भर्ती परीक्षा के परिप्रेक्ष्य में जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहेगा। तो अपन पिछले पैटर्न की बात करें और इस पैटर्न की बात करें तो मेरे प्यारे साथियों स्थिति स्पष्ट है बिल्कुल, और आप लोग तैयारी में जुट जाओ क्योंकि Lab Assistant में CET नहीं होगी। अब इस विषय में संपूर्ण चर्चा करेंगे कि कैसे क्या रीजन है और CET के परिप्रेक्ष्य में आपसे विस्तार पूर्वक जानकारी दूंगा, ठीक है। क्योंकि जब 2022 में जब वैकेंसी आई उस समय CET हुई थी या उसके बाद हुई थी, तो क्या रीजन है, क्या CET हो सकती है, ऐसे बहुत सारे डाउट आपको कंफ्यूज करेंगे, तो वो ये वीडियो में क्लियर होंगे। तो एक बार सारे साथी बनेंगे। अगर आप तैयारी कर रहे हैं Lab Assistant की तो यहाँ पर विद्यापीठ का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे और मेरे प्यारे साथियों CET की तैयारी कर रहे हैं, Lab Assistant की कर रहे हैं, तो आप हमारे इस विद्यापीठ के मोबाइल एप्लीकेशन में इन कोर्सों के साथ जुड़ सकते हैं, जो कि नाम मात्र के शुल्क में आपको क्वालिटी एजुकेशन देने का काम कर रहा है विद्यापीठ परिवार। तो यहाँ पर ये मेरे प्यारे साथियों Lab Assistant पेपर यहाँ पर देख सकते हैं, आपको तीन सौ उनचास में पेपर फर्स्ट आपको कवर करवाया जाएगा, जिसमें राजस्थान जीके के सौ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, करंट अफेयर्स सहित आपको पूरा कंटेंट इस पेपर में फर्स्ट में कवर करेंगे, ठीक है। पेपर सेकंड हम जल्द लेकर आएंगे, तब तक आप इंतजार रहेंगे, ठीक है। मेरे प्यारे साथियों एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर इस चैनल पर हैं पहली बार आप, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि समय समय पर ये अपडेट मिलती रहेंगी आपको। अब आते हैं अपन कि सर आपके इस कोर्स में हमें ऐसा खास क्या मिलेगा जो सिलेक्शन हो। देखो ये कोर्स आपको इस तरीके से सामान्य कोर्स दिख रहा होगा, पर इस कोर्स को डिजाइन किया गया वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखे जाए तो देखो आपको मिलेगा टॉपिक वाइज लेक्चर्स, ठीक है, वीडियो लेक्चर, उसके बाद उसका पैनल पीडीएफ, उसके बाद उसकी डीपीपी, हर टॉपिक वाइज डीपीपी मिलेगी, उसके बाद टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेगा, टॉपिक वाइज टेस्ट के बाद आपको सब्जेक्टिव टेस्ट मिलेगा, सब्जेक्टिव टेस्ट के बाद आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, जो कि आपको पेपर फर्स्ट को कवर करने के लिए, यानी कि आपको टेस्ट सीरीज भी कवर इसी में होगी तीन सौ उनचास में। तो इस वजह से हम आपकी तैयारी को आकलन करते रहेंगे। ये टॉपिक के वीडियो लेक्चर देखने के बाद आपको लगा, और जो वीडियो लेक्चर देखने के बाद जो टेस्ट होगा वो पी वाई क्यू आधारित होगा, सब्जेक्टिव टेस्ट होगा, जो ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आने वाले एग्जाम को टारगेट करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं अब अपन इस जानकारी को कि क्या CET होगी या नहीं होगी। सवाल सबसे बड़ा आपका यही चल रहा है, ठीक है, कि सर CET से बाहर है या फिर CET के अंदर है। सवाल Lab Assistant भर्ती का है। मैं आपको दिखाता हूं एक नोटिस पिछली वैकेंसी का। ये देखो कर्मचारी चयन बोर्ड का, ये वैकेंसी आई थी 2022 में, ठीक है, एग्जाम भी हो गया। अब एक दुविधा ये बन रही है, आप सबको पता है, जब ये वैकेंसी थी उस समय CET का कोई वो नहीं था, CET का कोई रोल नहीं था, उस समय CET थी नहीं, ठीक है। उसके बाद CET ने जन्म लिया है इस वैकेंसी के क्लियर होने के बाद, ठीक है। जो CET का एग्जाम हुआ 2023 में हुआ था, ठीक है, कब हुआ? 2023 में एग्जाम हुआ। अब आप सब लोग इसी वजह से दुविधा में बने हुए हैं कि सर क्या कर्मचारी चयन बोर्ड Lab Assistant भर्ती को CET के दायरे में लेगा? तो मेरे प्यारे साथियों मैं बताना चाहूंगा, पिछली बार 1019 पदों पर वैकेंसी थी, इस बार भी 1000 प्लस पदों पर वैकेंसी आएगी, जिसमें स्पष्ट दे रखा है, देखो इधर, कि बोर्ड द्वारा माध्यमिक शिक्षा विभाग, कृषि विभाग, कॉलेज शिक्षा, राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला विभाग राजस्थान के लिए प्रयोगशाला सहायक, ठीक है, इन इन डिपार्टमेंटों से, तो कृषि विभाग से वर्तमान की जो वैकेंसी है उसकी अभ्यर्थना मिल चुकी है और आगे भी इसकी जो अभ्यर्थना मिलेगी तो पद बढ़ते ही नजर आएंगे आपको। और अभी अपन ने इसी प्रयोगशाला सहायक भर्ती के अलावा एक प्रयोगशाला परिचारक भर्ती भी आपको देखने मिलेगी 1200 कुछ पदों पर। तो ऐसे ही दोनों वैकेंसियां होंगी और निश्चित रहिएगा CET से बाहर होंगी 99%, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि उस समय CET नहीं हुई थी, क्योंकि ये अलग वैकेंसी है, ये ट्वेल्थ बेस पर है, ठीक है, और साइंस स्ट्रीम से है, तो इनको CET में शामिल नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि सारी वैकेंसियों को CET के दायरे में लाएंगे, नहीं, कुछ वैकेंसी ऐसी हैं जो CET के दायरे में नहीं ला सकते हैं, ठीक है। तो उनमें एक प्रयोगशाला सहायक भी है, ये CET से बाहर है, निश्चित है, आप चिंता नहीं करिएगा। कोई भी पटवार वैकेंसी की बात करूं तो वो CET के दायरे में है, और मैंने शुरू में भी कहा था कि उसको CET के दायरे में रखा जाएगा और रख रखा है, ठीक है। तो ये वैकेंसी आपके सामने है मेरे प्यारे साथियों। अब आप ये सोच लीजिएगा कि आपके सामने छह महीने का वक्त है और उसके बाद आप Lab Assistant के पद पर हो सकते हैं, क्योंकि हमारे साथ जो एक्सपर्ट टीम है ऑलरेडी Lab Assistant में सेलेक्टेड होगी, ठीक है। भाई जीके मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो पेपर सेकंड होगा वो आपको सेलेक्टेड टीम पढ़ाएगी। मैं आपको जब लॉन्च करूंगा पेपर टू, तो आपको पूरी टीम से रूबरू करवाऊंगा एक वीडियो के माध्यम से, तो निश्चित आपको अच्छे से तैयारी होगी और वो उसे पता भी है कि किस लेवल के क्वेश्चंस और एग्जाम का बढ़ता पैटर्न, उसके आधार पर ही आपकी टेस्ट सीरीज में सब्जेक्ट में वो क्वेश्चंस डाले जाएंगे ताकि आपका प्रैक्टिस अच्छा होता रहे। तो निश्चित है आप सब लोग तैयारी करेंगे Lab Assistant की। तो कौन-कौन तैयारी करने का इच्छुक है कमेंट करके जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।